हेलो फिरिंज आज में लेकर आई हूँ बहुत नी स्वादिश्ट रसगूले की रेसिपी आपको साइद एकिन नहीं होगा कि ये मैंने सुजी से बनाया हुआ है तो ये देखिए कितना इसका प्यारा लुक आया है बहुत ही अमेजिंग बहुत ही सॉप्ट बनके रेडी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो चले इसे हम बनाना सुरू करते हैं तो यहां पर मैं लेनी हूँ आधा कब सूजी आपको यहां पर बारिक वाली सूजी होगी तो भी ले सकते हैं तो यहां पर मैं एक पैन ली हूँ और इसको ऐसे एक से दो मिनट तक भूनेगे यहाँ जल्दी ही भूना जाता है तो इसका क्या हो जाएगा तो यहां पर हम लो फिलेम करके मैं यहाँ पै arставля टाल मीनुई तक बूना चुका है तो अब मैं यहाँ डाल करके आपको चलाते रहना है लगतार आपको चलाते रहना है ये क्या हो जाता है ना सूजी जो है ना ये दूद को बहुत एपजॉब कर लेता है बहुत जल्दी तो ये देखिए मैं थोरी थोरी करके मैं डाल रही हूं और इसको हम दबाते हुए चलाएंगे ताकि ये को चलाते रहना बिल्कुल लो फिलेंब यहाँ पर हाई नहीं करनी है तो आप मतलब चाहिए तो आप मेडियम में कर सकते हैं बस कलर नहीं चैंज होनी चैएंट दो चमच यहां पर मैं चीनी डाली हूं थोरा मीठा के लिए तो इसको हम melt होने देंगे अच्छे से इसको हम binding होने तक हम पकाएंगे इसको तो आपको यहाँ पर लगता चलाते रहना है और थोरी से मैं दूद और डाल दी हूँ तो यहाँ देखिए धीरे धीरे यह गाड़ा होना सुरू हो चुका है फ्रेंस यह मिठाई बनाना बहुत इजी है आपको यह किन होगा कि यह मैं सुजी से बनाकर रेडी की हूँ और खाने बहुत ज़दा टेस्टी और यह मैं दूद ली थी ना यह फूल क्रीम दूद में ली थी मतलब उस पर से मलाई में नहीं अटाई थी तो आपको यहाँ पर फूल मिल क्रीम दूद लेनी है तो यह देखिए बाइंड होना शुरू हो गया अच्छी तरीके से यह कितना बहुत जल्दी बाइंड हो जाती है तो आपको यहाँ पर लगतार आपको चलाते रहना है और देखिए इसका एकदम एकदम क्रीमी क्रीमी सा इसका टेक्स्टर कितना प्यारा सा और इसे देखने में लग रहा है यह मावा जैसा दिख रहा है तो यहाँ पर आपको कुछ मिलाने जरूत नहीं है बस इसको दूद और सूजी मिलानी और थोरी से चीनी तो आपको फूल वाच किजे वीडियो आपको पता चल जाएगा तो यह देखिए एक 16,15 में यहां पे पानी डाल रही हूं ध्याना आप तार वाली चास्नी नी बनानी है वस यहां पे रसेुझ लएकर तो चास्णी जू बनती पतली सीट आपको ध्याग रहे और दो तीन हहारी उलाइची में कोट के डाल ने भाट ऑल बहुत बढ़ी है इसमें तो यह देखि चिकना हो जाएगा बहुत ही अच्छे से चिकना हो जाता है तो यह से हम चिकना करके उसके बाद हम चोटे-चोटे बॉल्स बना लेंगे तो ऐसे हम चिकना कर लिए हातों में जरूर घी लगा लिजी या ओल लगा लिजी तो अच्छे से यह बॉल्स बन जाता है तो यह देख या मेरे तरीके से तो आपकी वी रसुबले बहुत स्पॉंजी बनेंगे तो देखिए मैं दो बॉल्स पना ली हूँ तो ऐसे ही मैं सारे बॉल्स बना लूँगी और उसके बाद मैं यहां पर एक गुबाल देखिए मैं चासनी पहले ही चढ़ा दीती गैस पर तो यहां पर ग बंडियम हाई फिलम करनी है और इसको अच्छे से इसको उबाला लाने देखिए और धिरे-धिरे मैं यहां से देखिए मैं चला रहे हूं चम्मत से ए।री तरीके से नहीं इ liability बन करके आपको दीख रहा हो बहुत ज्यादा ही टेस्टी तो अब यहां पे देखिए मैं बनके रेडी हो चुका है तो अब मैं यहां पे मतलब डाल रही हूं एक बाउस में तो यह देखिए आपको दीख रहा होगा ना आपको एक ही नहीं हो रहा होगा ना यह सूजी से बनके रेडी हुआ है तो यह दे नेक्ट वीडियो में नए रेसिपी के साथ तब तक लिए बाइब एंड टेक केर अगर अगर